नमस्कार, स्वागत है आपका technicalsarthi यूट्यूब चैनल में। आज के इस video में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे आप अपने Debit Card का यूज़ करते हुए अपने LIC premium का भुगतान कर सकते हैं, वो भी बिना किसी एक्स्ट्रा चार्ज के। इसके लिए सबसे पहले हमें गूगल क्रोम ऐप को ओपन कर लेना है।
सबसे पहले गूगल सर्च बॉक्स में हमें LIC login लिख के सर्च कर लेना है। इसके बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार से सर्च रिजल्ट शो होंगे। यहाँ पर हम पहले वाले सर्च रिजल्ट वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर हमारे सामने LIC का होम पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें स्क्रॉल डाउन करना है और उसके बाद रजिस्टर्ड यूज़र वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें यूज़र आईडी, ईमेल या मोबाइल नंबर एंटर कर देना है। उसके बाद पासवर्ड और उसके बाद डेट ऑफ बर्थ डाल के हमें साइन इन कर लेना है। यहाँ पर मैं आपको साइन इन करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर सारी डिटेल्स एंटर करने के बाद हमें साइन इन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर लॉगिन होने के बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक होम पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें पेमेंट करने के लिए online payment वाला ऑप्शन दिख जाएगा। यहाँ पर हमें इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर कुछ टाइम वेट करने के बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार से डिटेल्स शो हो जाएंगी। यहाँ पर जिसके नाम पे पॉलिसी है उसका नाम, पॉलिसी नंबर और यहाँ पर आप प्रीमियम का अमाउंट देख सकते हैं। इसके बाद हमें चेक एंड पे वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद हमें फिर से अपना पॉलिसी नंबर और जिसके नाम से पॉलिसी है उसका नाम और अमाउंट चेक करने के बाद हमें चेक एंड पे पर क्लिक कर देना है। इसके बाद हमारे सामने पेमेंट के लिए कुछ इस प्रकार से दो तीन ऑप्शन आ जाएंगे। यहाँ पर मैं फर्स्ट वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद पेमेंट करने के लिए हमारे पास काफ़ी सारे ऑप्शन आ जाते हैं, जिसमें net banking, Debit Card, UPI, credit card. लेकिन मैं आज आपको इस video में Debit Card का यूज़ करके पेमेंट करने वाला हूं, तो यहाँ पर हम Debit Card select कर लेंगे। इसके बाद हमें यहाँ पर कार्ड नंबर, एक्सपायरी डेट और सीवीवी नंबर एंटर कर देना है। यहाँ पर कार्ड की सारी डिटेल्स एंटर करने के बाद हमें पे वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर कुछ टाइम वेट करने के बाद हमारे सामने ओटीपी एंटर करने का ऑप्शन आ जाता है। यहाँ पर ओटीपी हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर भेज दिया गया है। उस ओटीपी को हमें यहाँ पर एंटर कर देना है, यहाँ पर लिख देना है। यहाँ पर ओटीपी फिल करने के बाद हमें मेक पेमेंट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर हमें फिर से कुछ टाइम वेट कर लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा जो पेमेंट है वो सक्सेसफुली कंप्लीट हो गया है। उसके नीचे आप यहाँ पर डिटेल्स भी देख सकते हैं।
यहाँ पर कुछ टाइम वेट करने के बाद ये पेज वापस से रिडायरेक्ट होकर LIC वाले पेज पर ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रीमियम पेमेंट प्रोसेस्ड सक्सेसफुली। दोस्तों यहाँ पर आप डाउनलोड रिसिप्ट वाले बटन पर क्लिक करके अपना रिसिप्ट भी डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों आप भी कुछ इसी तरीके से अपने Debit Card की मदद से अपने LIC का प्रीमियम पे कर सकते हैं। दोस्तों यदि आपका LIC से रिलेटेड कोई भी सवाल या क्वेरी हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर पूछें। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching.